तारे सितारे एवं ग्रह नक्षत्र बदलते हैं अपनी चाल और AstroGuru Ji बताते हैं आपकी जन्म राशि का हाल। मित्रों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं Dainik rashifal दिनांक 4 मई 2024 शनिवार के दिन का। तो आज के Dainik rashifal के अनुसार आज शुभ ग्रहों की दृष्टि व भगवान शनिदेव की कृपा से आज 12 में से 5 राशि वालों को भाग्य का भरपूर साथ मिलेगा। इन 5 राशि वालों में आज है वृषभ, मिथुन, कन्या, तुला और मकर राशि वाले लोग। वहीं अन्य राशि वालों को आज मिले जुले परिणाम मिलेंगे। तो मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य का राशिफल, नई नई जानकारियां हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो आज वैशाख मास कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि है, शनिवार का दिन है। आज दिन की शुरुआत पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र से होगी और कुंभ राशि में चंद्रमा का संचरण होगा। आज सूर्योदय प्रातःकाल पाँच बज के सैंतीस मिनट पर होगा और सूर्यास्त शाम के छः बज के अट्ठावन मिनट पर होगा। आज राहु काल प्रातःकाल आठ बज के सत्तावन मिनट से आरंभ होकर के प्रातःकाल दस बज के सैंतीस मिनट तक राहु काल रहेगा। तो आज राहु काल के दौरान आप कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य शुरू करने से बचें। इस समय अवधि में किसी भी नई वस्तु की खरीदारी करने से भी बचें। आज दिशाशूल रहेगा पूर्व दिशा में, तो आज के दिन आप पूर्व दिशा की ओर मुख करके कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य आरंभ नहीं करें। पूर्व दिशा की यात्रा से भी आप बचें। और आज का सर्वश्रेष्ठ मुहूर्त अभिजीत मुहूर्त आरंभ होगा प्रातःकाल ग्यारह बज के इक्यावन मिनट से आरंभ होकर के दोपहर बारह बज के चौवालीस मिनट तक सर्वश्रेष्ठ व शुभ मुहूर्त रहेगा। इस मुहूर्त में आप कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य आरंभ कर सकते हैं या किसी भी नई वस्तु की खरीदारी आप करना चाहते हैं तो इस मुहूर्त में आप कर सकते हैं। तो अब जानिए अपनी जन्म राशि के अनुसार आज आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं। तो मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। मेष राशि वालों को आज मिला जुला परिणाम मिलेगा। कार्य क्षेत्र में सफलता पाने के लिए काफ़ी परिश्रम भी आपको करना पड़ेगा, लेकिन भाग्य का साथ भी आपको मिलेगा। आज किसी काम की शुरुआत, नए काम की शुरुआत माता-पिता के आशीर्वाद से करेंगे तो आज आपको कार्य में अच्छा लाभ होगा। आपके हाथों आज कोई शुभ परोपकार का काम हो सकेगा। आपके सितारे कहते हैं कि आप अपने काम से ज़्यादा दूसरों से काम पर ध्यान देंगे, जिससे आपका अपना काम आज प्रभावित भी हो सकता है। आपके शत्रु पक्ष आपकी प्रगति में बाधाएं उत्पन्न करने का प्रयत्न कर सकते हैं। विरोधियों से आपको सतर्क रहना चाहिए। जीवन साथी के स्वास्थ्य में अचानक गिरावट के कारण आपको कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है।
आपको कोई पुराना लेन देन समय पर चुकाना होगा, अन्यथा इसमें आपको परेशानी हो सकती है। आज आपको भाग्य का साथ चौहत्तर प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है, आज विष्णु चालीसा का पाठ करें, दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है वृषभ। वृषभ राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। वृषभ राशि वाले जातकों के लिए सुखद परिणाम लेकर के आज का दिन आया है। आपको अपनी संतान की ओर से कोई अच्छी खबर सुनने को मिल सकती है। अगर आप किसी स्वास्थ्य संबंधी परेशानी से जूझ रहे थे तो आपको उस परेशानी से राहत मिलेगी। आज आपके घर किसी अतिथि आगमन के योग हैं, उससे घर में अच्छा माहौल बनेगा। किसी मांगलिक कार्यक्रम में आपको सम्मिलित होने का अवसर मिल सकेगा। वैवाहिक जीवन में सहयोग और स्नेह बना रहेगा। बढ़ते खर्चों पर नियंत्रण अवश्य रखें। आज आपका भाग्य का साथ पिचासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है, गणेश जी को लड्डुओं का भोग अर्पित करें, दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है मिथुन। मिथुन राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज का दिन आपके लिए उन्नतिदायक है। आपको कोई नई संपत्ति मिलने के योग बन रहे हैं, लेकिन आपको आज संपत्ति से संबंधित मामलों में बेहद सतर्क भी रहना चाहिए। कार्यस्थल पर अधिकारी वर्ग आपका कार्यभार बढ़ा सकते हैं, जिससे आप व्यस्त रहेंगे। आप अपने परिवार के सदस्यों के लिए समय कम निकाल पाएंगे। वैवाहिक जीवन में आपको जीवन साथी की नाराजगी का सामना करना पड़ सकता है। आज आपको किसी मित्र के घर दावत पर जाने का अवसर मिल सकता है। आज वाहन का प्रयोग सावधानी से करें, बेहतर होगा। आज आपको भाग्य का साथ चौरासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है, भगवान विष्णु जी के समक्ष शुद्ध घी का दिया जला करके विष्णु भगवान के नाम मंत्रों का जाप करें, दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है कर्क। कर्क राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज आपको अचानक लाभ प्राप्ति के योग हैं। आर्थिक स्थिति मजबूत होने से आज आप प्रसन्न रहेंगे। आज आपको परिवार के किसी भी सदस्य के कैरियर से जुड़ा कोई भी फैसला जल्दबाजी और भावुकता में नहीं लेना चाहिए। पारिवारिक जीवन में बड़े फैसले लेने से पहले घर के वरिष्ठ जनों से बात अवश्य करें, अन्यथा आपकी परेशानियां बढ़ सकती है। और सामाजिक क्षेत्र में आज आपका मान सम्मान और आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी। सेहत के मामले में आपको अनदेखी करने से बचना चाहिए। वैवाहिक जीवन में जीवन साथी से आपको सहयोग मिलेगा। आज आपको भाग्य का साथ अट्ठासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है, प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात ओम नमो नारायणाय नमः इस मंत्र का 108 बार जाप करें, दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है सिंह। सिंह राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज का दिन सिंह राशि वाले जातकों के लिए मिश्रित परिणाम देने वाला है।
सरकारी क्षेत्र के काम में आज आपको सफलता मिलने वाली है, लेकिन निवेश के मामले में आपको सतर्क रहना चाहिए। आपका पैसा कहीं अटक सकता है। आपको अपने खान पान पर विशेष ध्यान देना चाहिए, अन्यथा परेशानियां आपकी बढ़ सकती है। आज आपका कोई रुका हुआ काम समय पर पूरा होगा। काम की अधिकता के कारण आपको थकान भी महसूस होगी। छात्र जो है आज प्रतियोगिता में बड़ी सफलता प्राप्त कर पाएंगे। आपका कोई पुराना मित्र लंबे समय बाद आपसे मिल सकता है, जिससे कुछ पुरानी यादें आपकी ताज़ा होगी। आज आपको भाग्य का साथ इकहत्तर प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि आज गरीब और ज़रूरतमंद लोगों को भोजन करवाएं, दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है कन्या। कन्या राशि वालों के अनुसार आज दिन आपका आनंददायक रहेगा। रचनात्मक कार्यों में आज आपकी रुचि रहेगी, लेकिन छात्रों को आज अपनी पढ़ाई और शिक्षा पर पूरा ध्यान देना चाहिए। आज आपको परिवार में चल रही किसी समस्या का समाधान करने के लिए जीवन साथी से सहयोग की आवश्यकता रहेगी और लव लाइफ में आज का दिन आपके पक्ष में कम रहेगा। प्रेमी से किसी बात पर विवाद हो सकता है। यदि आपने पहले किसी को पैसा उधार दिया था तो आज वह वापस मिलने से आपकी खुशी बढ़ेगी। आपके लिए सलाह यह है कि आज क्रोध और वाणी पर संयम अवश्य रखें। आज आपको भाग्य का साथ बयासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है, प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात केसर या हल्दी का तिलक लगाएं, दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है तुला। तुला राशि वालों के अनुसार आज का दिन उपलब्धि देने वाला है। जीवन साथी के सहयोग और सानिध्य से आपका मन प्रसन्न रहेगा और आपका कोई महत्वपूर्ण काम पूरा होगा। मौसम की प्रतिकूल प्रकृति आपके स्वास्थ्य को प्रभावित कर सकती है, जिसके कारण आप सर्दी, खांसी आदि समस्याओं से पीड़ित हो सकते हैं। वैसे आज कमाई के मामले में दिन बेहतर है। आपको आय के कुछ नए स्रोत मिलेंगे। आपको किसी छोटी दूरी की यात्रा पर जाने के योग बन सकते हैं। वाहनों से आपको स्नेह और लाभ होगा। काफ़ी समय से अटका हुआ आपका कोई काम आज पूरा हो सकेगा। आज आपको भाग्य का साथ छियानवे प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है, प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात श्री संकटनाशक गणेश स्तोत्र का पाठ करें, दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है वृश्चिक। वृश्चिक राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आर्थिक मामलों में आज का दिन वृश्चिक राशि वाले जातकों के लिए शुभ फलदायी है। आपकी आमदनी में वृद्धि होने से आज आप आनंदित होंगे। अपने कुछ पुराने कर्ज चुकाने में सफल रहेंगे। आपकी मुलाकात किसी प्रभावशाली व्यक्ति से होगी, जिससे आपको भविष्य में फायदा होगा। पारिवारिक जीवन में आज का दिन आपके लिए सुखद रहेगा। लव लाइफ में आज प्रेमी के साथ आपका रोमांटिक समय व्यतीत होगा। शिक्षा और शिक्षण कार्य से जुड़े मामलों में के लिए आज का दिन सुखद होगा। संतान पक्ष से आपको कोई शुभ समाचार सुनने को मिलेगा। आज आपको भाग्य का साथ उन्नासी प्रतिशत प्राप्त होगा।
आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है, प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात सूर्य देवता को तांबे के पात्र से तीन बार अर्घ्य देवें, दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है धनु। धनु राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। धनु राशि जातकों के लिए सांसारिक सुख साधनों में वृद्धि को लेकर आज का दिन आया है। कोर्ट कचहरी के मामले में आपका कोई मामला चल रहा था तो आज उसमें आपको सफलता मिलने वाली है। किसी बात को लेकर पार्टनर से आपकी बहस हो सकती है, जिससे आप तनावग्रस्त रहेंगे। आज वाणी पर संयम रखें। आप अपनी रोज़मर्रा की ज़रूरी चीज़ों की खरीदारी पर धन खर्च अधिक कर सकते हैं। आपके कुछ नए शत्रु भी आज उत्पन्न हो सकते हैं, जिनसे आपको सतर्क रहने की आवश्यकता है। आज आपको भाग्य का साथ तिहत्तर प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है, प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात श्री गणेश चालीसा का पाठ करें, दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है मकर। मकर राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज का दिन आपके लिए अनुकूल रहने वाला है। आप अपनी पारिवारिक जिम्मेदारियों को पूरा करने के लिए आज ऑफिस के कार्यों को जल्दी पूरा करके घर आने का प्रयत्न करें और कार्य क्षेत्र में आज आपको अपनी योजना का लाभ मिलेगा। वाहन का प्रयोग आज सावधानी से अवश्य करें। अचानक आज आपका खर्च भी बढ़ सकता है। मित्रों के साथ आज आपका समय मनोरंजक व्यतीत होगा और आप रुचिकर भोजन का आनंद ले पाएंगे। आपको शाम तक कोई अच्छी खबर सुनने को मिल सकती है। आज आपको भाग्य का साथ अड़सठ प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि आज गाय को गुड़ खिलाएं, दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है कुंभ। कुंभ राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज का दिन आपके लिए व्यस्तता भरा हुआ रहेगा। परिवार में किसी सदस्य के स्वास्थ्य में गिरावट को लेकर आप भाग दौड़ करेंगे और थोड़े चिंतित भी हो सकते हैं। आज आपके खर्च बढ़ सकते हैं, जिससे आपका बजट गड़बड़ा सकता है। प्रॉपर्टी के काम में आज आपको लाभ होगा। अगर आप ज़मीन या मकान का सौदा करने जा रहे थे तो कागजात को ठीक ठाक से पढ़ लें, उसके बाद हस्ताक्षर करें। आज आपको किसी भी मित्र को बिना सोचे समझे किसी बात को लेकर हाँ नहीं करना चाहिए, नहीं तो आपकी समस्याएं बढ़ सकती है। और जीवन साथी से आपको भरपूर सहयोग मिलेगा। ससुराल पक्ष से आपको कोई अच्छी खबर मिलेगी। आज आपको भाग्य का साथ अंठानवे प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है, प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात श्री बजरंग बाण का पाठ करें, दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है मीन। मीन राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज आपके सितारे कहते हैं कि बिजनेस करने वाले लोगों के लिए आज का दिन सुखद रहने वाला है। आपकी कोई डील जो लंबे समय से अटक रही थी, आज वह फाइनल हो सकती है। कारोबार में आज आपको अपनी योजनाओं का लाभ होगा। शाम को आपको कोई महत्वपूर्ण जानकारी मिलेगी जो आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगी। माता-पिता से आज आपको सहयोग मिलेगा, जिससे आपका मनोबल भी बढ़ेगा। विद्यार्थी वर्ग को बौद्धिक और मानसिक बोझ से राहत मिलेगी और प्रतियोगिता में आपको सफलता के योग हैं। आज धर्म कर्म के कार्यों में आपकी रुचि बेहतर होगी।
आज आपको भाग्य का साथ छिहत्तर प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात श्री नारायण कवच का पाठ करें या विष्णु भगवान के नाम मंत्रों का 108 बार जाप करें, जिससे कि दिन आपका शुभ रहेगा। तो मित्रों, आशा करता हूँ कि आपको हमारी यह दैनिक राशिफल की जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।